अगला यूनिट देखते हैं हम लोग, that is our unit number 7 which is dual nature of matter and radiation. और ये हमारा चैप्टर नंबर 11 रहेगा which is dual nature of matter and radiation. और एनटीए ने जो हमको सिलेबस इसमें दिया है वो ये है हमारा which is photo electric effect, Hertz and Lenard's observation, Einstein's photo electric equation, particle nature of light, matter waves, wave nature of particles, de Broglie relation, Davisson Germer experiment, जिसमें हमें बोला गया है कि only experimental details should be omitted and only the conclusion should be explained, right. तो ये हमारा सिलेबस रहेगा। और अब हम लोग यहाँ पर राइट चैप्टर की शुरुआत करते हैं, that is that is dual nature of matter and radiation. और इसमें सबसे पहले हम लोग फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट की बात करेंगे। Photo electric effect is basically a phenomena of emission of electrons from the surface of metal when radiation of suitable frequency falls on it, right? तो यहाँ पर कोई लाइट जिसकी एक सूटेबल फ्रीक्वेंसी रहेगी वो एक मेटल सरफेस के ऊपर इंसिडेंट होती है, तो इस मेटल सरफेस से इलेक्ट्रॉन्स एमिट आउट होते हैं। तो ये जो फिनोमिना है, राइट, लाइट का इंसिडेंट होना और मेटल सरफेस से इलेक्ट्रॉन्स का निकलना, ये फिनोमिना हमारा फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट कहलाता है, right. So for photo electric effect we can say it is basically the phenomena of emission of electrons from the surface of metal when radiation of suitable frequency fall on it is known as photoelectric effect, right? और यहाँ पर जो मेटल सरफेस से जो इलेक्ट्रॉन्स एमिट आउट होते हैं इनको फोटो इलेक्ट्रॉन्स कहा जाता है, और इनके वजह से जो करंट प्रोड्यूस होता है इसको फोटो इलेक्ट्रिक करंट कहा जाता है। So we can say the emitted electrons are called as photoelectrons, and the current so produced by them is called photoelectric current, right? इतना समझ में आया? आगे बढ़ सकते हैं। चलिए अगला टॉपिक देखते हैं हम लोग, इसी का है, right, which is work function, right. इसको हम लोग फाई नॉट या फिर डब्ल्यू से बताते हैं। Work function is basically the minimum energy required to pull the electrons from the surface of a metal, right. तो यहाँ पर जो फोटॉन्स मेटल सरफेस के ऊपर में इंसिडेंट है, इनको कितनी मिनिमम एनर्जी चाहिए ताकि वो मेटल से इलेक्ट्रॉन्स को इजेक्ट कर सकें। तो जो मिनिमम एनर्जी इलेक्ट्रॉन्स को इजेक्ट करने के लिए चाहिए होती है, वो एनर्जी हमारी क्या कहलाती है? वर्क फंक्शन कहलाती है। So it is, it is the minimum energy required to pull the electrons from the surface of a metal is called work function of a metal. तो ये ध्यान रखिएगा, ये जो वर्क फंक्शन है हर एक मेटल का अलग-अलग होता है और हर मेटल फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट शो करे ये भी कोई जरूरी नहीं है, राइट। और इसको वर्क फंक्शन को हम लोग इलेक्ट्रॉन वोल्ट में मेजर किया करते हैं, right. So we can say it is measured in electron volt. और एक electron volt in terms of joule is given by 1 electron volt is equals to 1.602 into 10 to the power minus 19 joules, right. आगे बढ़ते हैं, experimental study of photo electric current. Right, remote को रख दो आप थोड़ा साइड में। तो ये हमारा एक्सपेरिमेंटल स्टडी का पूरा सेटअप है, जिसमें ये पूरी आपकी इवैक्यूएटेड या फिर वैक्यूम्ड ग्लास ट्यूब है।
और इसको एक सोर्स से या फिर ओपनिंग से, राइट, जिसमें इसको हम लोग क्वार्ट्ज विंडो कहते हैं, इसके थ्रू लाइट को इंसिडेंट कराते हैं on a photosensitive plate, right, photosensitive plate, right. यहाँ से इलेक्ट्रॉन्स निकलेंगे तो बेसिकली ये आपकी कैथोड हो जाएगी और इधर साइड में, राइट, इधर साइड में ये आपका एनोड वाला रीजन रहेगा, राइट। और यहाँ पर करंट कितना जनरेट हो रहा है इसको हम लोग माइक्रो एमीटर से मेजर कर रहे हैं, राइट। तो यहाँ पर हमने इसके साथ साथ दो वेरिएबल बैटरीज लगाई है इस तरीके से। तो यहाँ पर, ठीक है ना, इनकी वैल्यू को ग्रो करके हम लोग अकॉर्डिंगली कैथोड और एनोड का पोटेंशियल चेंज कर सकते हैं, राइट। पर्टिकुलरली एनोड को के लिए हम लोग बात करेंगे तो यहाँ पर इसी के थ्रू इसका हम लोग पोटेंशियल चेंज कर सकते हैं। तो इसमें सबसे पहले हम लोग स्टडी करेंगे effect of intensity of light on photo current, कि अगर हम लोग अलग-अलग इंटेंसिटी की लाइट को इंसिडेंट कराएँ, राइट, इस फोटो सेंसिटिव प्लेट पे इसकी फ्रीक्वेंसी फिक्स है लेकिन इंटेंसिटी अलग-अलग। इंटेंसिटी यानी कि number of photons that are incident on the photosensitive plate, right. जैसे आपका पहले 10 है, उसको फिर 20 कर दिया, फिर 30 कर दिया, ठीक है ना। तो इससे क्या हो रहा है, आपका इंटेंसिटी यानी कि नंबर ऑफ फोटॉन्स बढ़ रहे हैं, लेकिन उनकी फ्रीक्वेंसी अलग नहीं है, सबकी फ्रीक्वेंसी सेम है, राइट। तो जब ज्यादा फोटॉन्स उसके ऊपर इंसिडेंट होंगे और फोटॉन्स ही तो रेस्पॉन्सिबल है फोटो इलेक्ट्रिक करंट कराने के लिए, राइट, क्योंकि वो फोटो इलेक्ट्रॉन्स को एमिट करा रहे हैं। तो जितने ज्यादा यहाँ पर फोटो इलेक्ट्रॉन्स इंसिडेंट होंगे, यानी कि जितनी ज्यादा इंटेंसिटी होगी, उसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हमारा करंट रहेगा, right. Therefore we can say intensity, right, is directly proportional, और we can say photoelectric current is directly proportional with the intensity of incident light. तो यहाँ पर हम लोग ग्राफ में देख सकते हैं कि इंटेंसिटी और फोटो इलेक्ट्रिक करंट के बीच में, राइट, ये आपका एक लीनियर रिलेशनशिप है। तो ग्राफ कैसा रहेगा, स्ट्रेट लाइन ग्राफ रहेगा। So for this we can say for a fixed frequency of incident radiation and accelerating potential, the photoelectric current increases, right?
चलिए आगे हम लोग बात करेंगे, ठीक है, सॉरी उसको कंप्लीट करते हैं। So it increases linearly with the increase in intensity of incident light, यानी कि फोटो इलेक्ट्रिक जो हमारा करंट है, राइट, ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है और इसीलिए ये आपका लीनियरली इंक्रीज करेगा with the increase in intensity of incident light. आगे बात करेंगे हम लोग effect of potential on photo electric current, right. तो अगर हम लोग एक फिक्स्ड फ्रीक्वेंसी, ठीक है ना, और intensity of incident light photo sensitive plate के ऊपर इंसिडेंट कराएँ तो ये जो फोटो इलेक्ट्रिक करंट है ये इंक्रीज करेगा पोटेंशियल के इंक्रीज कराने पर। यानी कि अगर हम लोग यहाँ पर इनके बीच का जो पोटेंशियल डिफरेंस बढ़ाएँ तो उसी के साथ साथ हमारा फोटो इलेक्ट्रिक करंट भी बढ़ेगा, जिसको हम लोग यहाँ पर ग्राफ में देख सकते हैं कि हम लोग यहाँ पर ये देखिएगा कलेक्टर प्लेट का पोटेंशियल लगातार बढ़ा रहे हैं, यहाँ से देखिए फोटो इलेक्ट्रिक करंट आपका लगातार इंक्रीज हो रहा है और यहाँ पर ये आपका अलग-अलग इंटेंसिटी के लिए देखा जा रहा है। लेकिन इतना तो कहा जाता, कहा जा सकता है कि जैसे जैसे आपका इनके बीच में पोटेंशियल डिफरेंस बढ़ाया जाएगा वैसे वैसे फोटो इलेक्ट्रिक करंट आपका बढ़ेगा। और उसके बाद में एक पर्टिकुलर स्टेज पे पहुँचने के बाद में ये जो फोटो इलेक्ट्रिक करंट है वो कांस्टेंट हो जाएगा या फिर सेचुरेट हो जाएगा for a particular intensity, right. So we can say for a fixed frequency and intensity of incident light, photoelectric current increases with the increase in potential applied to the collector, and after some time we can say that some stage, right, for a certain positive potential of plate A, that is anode region, all the emitted electrons are collected by the plate A and the photoelectric current becomes maximum or saturates, right? और इस मैक्सिमम फोटो इलेक्ट्रिक करंट को सैचुरेशन करंट कहा जाता है। So we can say this maximum value of photoelectric current is called, क्या कहा जाता है, क्या कहा जाता है, सैचुरेशन करंट कहा जाता है, राइट। और इसके बाद में, राइट, क्योंकि हमने यहाँ पर लाइट की फ्रीक्वेंसी फिक्स रखी है, और अगर अब हम लोग पोटेंशियल को डिक्रीज करें और फिर बाद में इसको रिवर्स करें, तो यहाँ पर हम लोग ग्राफ से देख सकते हैं कि सभी के लिए, ठीक है ना, एक पर्टिकुलर पोटेंशियल पे ये फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट बंद हो जाएगा, राइट। तो जिस पॉइंट पे ये हमारा फोटो इलेक्ट्रिक करंट बंद होगा, उसके करस्पॉन्डिंग जो हमारा पोटेंशियल रहेगा वो पोटेंशियल कहलाता है हमारा स्टॉपिंग पोटेंशियल। यानी कि इस दौरान पे जो भी फोटो इलेक्ट्रॉन जिसकी मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी होती है, राइट, उसको भी हम लोग एक रिवर्स पोटेंशियल से स्टॉप कर सकते हैं। और ये रिवर्स पोटेंशियल हमारा क्या कहलाता है, स्टॉपिंग पोटेंशियल कहलाता है, right. So we can say when the potential is decreased, the current decreases but does not becomes zero, right? तो जैसे जैसे हम लोग यहाँ पर पोटेंशियल डिक्रीज कराते हैं, ठीक है ना, करंट आपका डिक्रीज होता है, और जब हम लोग यहाँ पर इसका पोटेंशियल जीरो भी कर देते हैं तो भी, राइट, वहाँ से करंट आपका पूरी तरह से खत्म नहीं होता, करंट फिर भी उसमें फ्लो करता रहता है, right. So we can say it does not become zero at zero potential. इसका मतलब क्या है? This shows that even in the absence of accelerating potential, few photoelectrons manage to reach the plate A on their own due to their kinetic energy, right? यानी कि जब हम लोग पोटेंशियल जीरो भी कर देते हैं तो कुछ फोटो इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है, प्लेट सी से प्लेट ए की तरफ पहुँच जाते हैं, right. So we can say for a particular frequency of incident radiation, the minimum negative potential V naught given to plate A for which the photoelectric current stops or becomes zero is called, is called cut off और स्टॉपिंग पोटेंशियल, राइट। और इसके लिए हम लोग कह सकते हैं यहाँ पर जो फोटोन के पास में मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी होती है that is equal to half M V max square can be given to be as E into V naught. ठीक है, सिंपली आपका Q into V से हम लोग कर रहे हैं, तो क्या हो जाएगा इसकी maximum kinetic energy of a photon will be given by E into V naught. तो हम लोग यहाँ पर कट ऑफ और स्टॉपिंग पोटेंशियल देख के जो फोटोन के पास मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी है उसको भी हम लोग स्टॉप कर पा रहे हैं, राइट। आगे बात करते हैं हम लोग effect of frequency of incident radiation on stopping potential. अब अगर हम लोग लाइट की फ्रीक्वेंसी अलग-अलग रखते हैं लेकिन सभी की इंटेंसिटी सेम रखते हैं तो होगा क्या, अलग-अलग फ्रीक्वेंसी के लिए स्टॉपिंग पोटेंशियल अलग-अलग होगा और जितनी ज्यादा लाइट की फ्रीक्वेंसी होगी उतना ही ज्यादा हमारा स्टॉपिंग पोटेंशियल होगा, राइट। तो यहाँ पर ये देखिए आप ग्राफ में देख सकते हो कि हमने यहाँ पर लाइट की अलग-अलग फ्रीक्वेंसी ले रखी है, nu one, nu two, nu three, right, जिसमें न्यू थ्री न्यू टू से ज्यादा है और न्यू टू न्यू वन से ज्यादा है। तो आप देख सकते हो ग्राफ में कि जैसे जैसे हमारी फ्रीक्वेंसी बढ़ रही है वैसे वैसे स्टॉपिंग पोटेंशियल की वैल्यू भी बढ़ रही है, और क्योंकि सबकी इंटेंसिटी यहाँ पर सेम है तो सबके लिए सैचुरेशन करंट सेम, राइट। इतना समझ में आ रहा है? So for this we can say the value of stopping potential is different for radiation of different frequencies, but value of saturation current for given intensity remains same for all incident radiations, for all incident radiations as intensity remains constant, right? तो यहाँ पर हम लोग कह सकते हैं कि जो हमारे स्टॉपिंग पोटेंशियल की वैल्यू है वो इंसिडेंट फ्रीक्वेंसी से डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। So we can say the value of stopping potential is directly proportional to incident frequency, right? और यहाँ पर जो सैचुरेशन करंट है इसकी value intensity of incident radiation के ऊपर डिपेंड करेगी, और ये आपकी सॉरी इंटेंसिटी ऑफ इंसिडेंट हाँ रेडिएशन के ऊपर डिपेंड करेगी, और ये जो है फ्रीक्वेंसी ऑफ इंसिडेंट रेडिएशन से पूरी तरह से इंडिपेंडेंट रहेगी। यानी कि यहाँ पर ये जो आपका सैचुरेशन करंट है ये फ्रीक्वेंसी की वैल्यू के ऊपर डिपेंड नहीं कर रहा है, ये किसके ऊपर डिपेंड कर रहा है, ये इंटेंसिटी के ऊपर डिपेंड कर रहा है, right. So we can say the value of saturation current depends on the intensity of incident radiation and is independent of the frequency of the incident radiation, right. चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग, अगला टॉपिक देखते हैं, that is stopping potential versus frequency graph, right. तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि हम लोग दो मेटल्स के लिए, मेटल ए और मेटल बी के लिए स्टॉपिंग पोटेंशियल और फ्रीक्वेंसी के बीच में हम लोग ग्राफ को स्टडी कर रहे हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि जैसे जैसे फ्रीक्वेंसी बढ़ रही है वैसे वैसे स्टॉपिंग पोटेंशियल बढ़ रहा है, यानी कि फ्रीक्वेंसी और स्टॉपिंग पोटेंशियल के बीच में एक लीनियर रिलेशनशिप है, राइट। इसीलिए इसका जो ग्राफ रहेगा वो स्ट्रेट लाइन रहेगा। लेकिन हर एक मेटल के लिए जो स्टॉपिंग पोटेंशियल है, राइट, वो आपका अलग-अलग है, राइट। यहाँ पर आप पर्टिकुलरली देख सकते हो जब आपका स्टॉपिंग पोटेंशियल जीरो होगा, राइट, या फिर हमारे पास में ये जो है आपका this is your basically threshold frequency, यानी कि इतनी फ्रीक्वेंसी के बाद में ही आपका फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट शुरू होगा, राइट। तो ये थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी जो है वो मेटल टू मेटल वेरी करती है। So we can say the stopping potential varies linearly with the frequency of incident radiation for a given photosensitive material. और यहाँ पर ग्राफ से हम लोग देख सकते हैं कि हमारे पास में एक मिनिमम फ्रीक्वेंसी होती है, that is cut off frequency nu naught, जिसके, जिसके लिए हमारा स्टॉपिंग पोटेंशियल जीरो होता है, राइट। और ये जो आपका मिनिमम फ्रीक्वेंसी होती है इसको हम लोग थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी कहते हैं, right. So we can say there exists a certain minimum cutoff frequency nu naught for which the stopping potential is zero and this minimum frequency is called threshold frequency, right? आगे बात करते हैं हम लोग, अगला टॉपिक है that is Einstein's photoelectric equation, right? तो आइंस्टीन्स फोटोइलेक्ट्रिक इक्वेशन, राइट, या फिर Einstein's photoelectric as per the Einstein, उन्होंने कहा कि हमारे पास में जो फोटोन होता है जिसमें एनर्जी एच न्यू होती है, ये बेसिकली दो पर्पसेस के लिए यूटिलाइज होती है। एक तो इसकी जो फोटोन में जो एनर्जी रहेगी उसकी कुछ पार्ट की एनर्जी मेटल से इलेक्ट्रॉन को इजेक्ट करने के लिए यूज होगी, यानी कि वर्क फंक्शन के लिए यूज होगी, और बची हुई जो एनर्जी है वो फोटो इलेक्ट्रॉन को काइनेटिक एनर्जी देने के लिए यूज होगी, right. So as per the Einstein we can say the energy H nu, इसमें एच हमारा प्लैंक्स कांस्टेंट है और न्यू यानी कि फ्रीक्वेंसी ऑफ फोटोन है। So the energy H nu of incident photon is used in two ways, right? इसमें सबसे पहले हम लोग कह सकते हैं that is a part of energy, a part of energy किसके लिए यूज होगी दुर्गेश, किसके लिए यूज होगी बोलो? Is utilized to overcome the surface barrier to make the electron come out of the metal surface, and, uh, this part of energy is called is called work function, right?
आपके
काइनेटिक एनर्जी देने के लिए, right. So we can say work function W, जिसको हम लोग फाई नॉट से भी लिखते हैं, is equals to H nu naught, right. Nu naught यानी कि यहाँ पर threshold frequency, that is minimum frequency जिसके लिए आपका फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट ये फिनोमिना ये शुरू होगा for a particular metal surface, right. और यहाँ पर जो बची हुई फोटोन की जो एनर्जी है उसके लिए हम लोग कह सकते हैं that is the remaining part of the energy is used in giving a velocity v to the emitted photoelectron, and this is equal to the maximum kinetic energy of photoelectrons, right? Therefore, ठीक है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, therefore we can say जो हमारी incident energy carried by photon होती है is equals to work function phi naught plus maximum kinetic energy, right? और we can say it is equals to h nu naught plus, plus E V naught हम लोग कह सकते हैं, राइट। वी नॉट यानी कि यहाँ पर आपका स्टॉपिंग पोटेंशियल है। चलिए आगे बात करते हैं हम लोग relation between stopping potential V naught, frequency nu and wavelength lambda of incident light. तो हमें आइंस्टीन फोटो इलेक्ट्रिक इक्वेशन से ये पता है कि K max is equals to H nu minus H nu naught. जो फोटोन की, फोटो इलेक्ट्रॉन्स की जो मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी है it is equals to incident energy of photon minus work function, right. K max it is given by E V naught is equals to क्या हो जाएगा ये हमारा H nu minus H nu naught. और यहाँ पर अब पूरी इक्वेशन को हम लोग ई से डिवाइड करते हैं तो ये हो जाएगा V naught is equals to H E into nu.
minus h nu naught upon में ई, यहाँ पर न्यू नॉट यानी कि थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी। तो इस इक्वेशन को हम लोग हमारी straight line equation that is y is equal to m x plus c के साथ कंपेयर कर सकते हैं। तो यहाँ पर इस इक्वेशन से हम लोग कह सकते हैं कि अगर हम लोग we not और फ्रीक्वेंसी के बीच में ग्राफ देखें तो इस ग्राफ का जो स्लोप that is m, जो स्लोप आपका tan theta होता है वो क्या हो जाएगा, simply h upon E, right. So we can say this slope will be given by m is equals to tan theta is equals to h upon में e। तो यहाँ पर ये आप देख सकते हो पोटेंशियल और फ्रीक्वेंसी के बीच में ग्राफ कैसे चल रहा है आपका, स्ट्रेट लाइन चल रहा है। और इसका जो ये स्लोप है, ठीक है, स्लोप है वो क्या है, पॉजिटिव है और h upon में e है। और सेकंड c, c यानी कि इंटरसेप्ट ऑन y axis, और यहाँ पर पर्टिकुलरली v not axis के लिए तो इंटरसेप्ट हमें कहाँ पर मिल रहा है, minus h nu naught upon E पे, right. So we can say intercept on V naught axis ये हमें मिल जाएगा minus h nu naught upon में ई। तो आप देख सकते हो इसको बैक साइड एक्सटेंड करेंगे तो इंटरसेप्ट कहाँ पर मिलेगा हमको, minus h nu naught upon E पे मिलेगा, राइट। तो अब हम लोग इसको अब फ्रीक्वेंसी के टर्म में लिख सकते हैं। जो हमारे पास में ये इक्वेशन है, ठीक है ना, जिसमें आपका ये फ्रीक्वेंसी है, इसको हम लोग सी अपॉन लैम्डा से लिख सकते हैं, राइट। तो उसके लिए हमारे पास में ये वेवलेंथ की इक्वेशन बन जाएगी। तो ये हमारी जो इक्वेशन है वो किस प्रकार हो जाएगी, V naught is equal to h c upon में E lambda minus h c upon में ई लैम्डा नॉट। और इसको हम लोग स्ट्रेट लाइन इक्वेशन के साथ कंपेयर कर सकते हैं। So it will be y is equal to m x plus c. तो यहाँ पर ये आपका फिर से स्ट्रेट लाइन का आपका ग्राफ बन रहा है, जिसमें इसकी स्लोप क्या हो जाएगी, स्लोप क्या हो जाएगी, एच सी अपॉन में ई। और हमने जो ग्राफ है वो we not और वन अपॉन लैम्डा के बीच में बनाया। तो इसके लिए हम लोग कह सकते हैं कि जो हमारी स्लोप होगी it will be given by m is equal to tan theta is equal to h c upon में ई। और वहीं we not intercept ये क्या हो जाएगा हमारा, we not intercept ये हमारा हो जाएगा माइनस एच सी अपॉन में E lambda naught. So it will be minus of h C upon में E lambda, right. I hope ये चीज समझ में आई आपको। आगे बढ़ सकते हैं।
चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन हमारा क्या दिया है कि the work function for a certain metal is 4.2 electron volt, right. कोई एक मेटल सरफेस है जिसका वर्क फंक्शन यानी कि minimum energy required to eject a photo electron from the metallic surface is 4.2 electron volt. Will this metal give photoelectric emission for incident radiation of wavelength 330 nanometer? तो पूछा जा रहा है कि अगर इस मेटल सरफेस के ऊपर में एक लाइट इंसिडेंट है जिसकी वेवलेंथ 330 नैनोमीटर दी गई है, तो क्या ये मेटल सरफेस इस लाइट के लिए फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट शो करेगा या नहीं करेगा, राइट। तो इसको कैसे देख सकते हैं हम लोग? तो सबसे पहले देखेंगे कि ये जो फोटोन है जिसकी वेवलेंथ 330 नैनोमीटर है उसमें इंसिडेंट एनर्जी कितनी है, और फिर उसको हम लोग वर्क फंक्शन के साथ कंपेयर करेंगे। तो हमें पता है कि energy of a photon is given by H into nu, और we can say it is nu यानी कि फ्रीक्वेंसी, इसको हम लोग सी अपॉन लैम्डा से लिख सकते हैं, क्योंकि फोटोन की जो स्पीड होती है वो लाइट की स्पीड के बराबर होती है। So we can say it is equal to H C upon में लैम्डा, ये आपका जूल्स में आएगा। तो इसको हम लोग इलेक्ट्रॉन वोल्ट में चेंज करते हैं, तो इलेक्ट्रॉन वोल्ट में, ठीक है ना, चेंज करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा एच सी अपॉन में lambda E electron volt, where E is the charge on an electron, right. तो यहाँ पर सभी वैल्यूज को एक्सपांड करते हैं, तो एच यानी कि हमारा प्लैंक्स कांस्टेंट है जो कि होता है six point six three into ten to the power minus thirty four into C यानी कि speed of light that is equal to three into ten to the power eight upon में वेवलेंथ, राइट, ये हमें कितनी दी हुई है 330 nanometre, so it is 330 into ten to the power minus nine into E यानी कि चार्ज ऑन इलेक्ट्रॉन, ये हो जाएगा one point six into ten to the power minus nineteen. अब देखो ये कैलकुलेशन काफी कॉम्प्लिकेटेड रहेगी, लेकिन इसका सिंपल तरीका क्या है कि ये जो हमारे कांस्टेंट है इसकी एक फिक्स्ड वैल्यू होती है, right, that is equal to 1242, right. So it is right, इस सारे की वैल्यू हमारे पास कितने आएगी 1242, राइट, पॉन में ये आपका 330, राइट। तो वेवलेंथ यहाँ पर हमारे किसमें है, नैनोमीटर्स में, तो इसकी वैल्यू हमारे पास में आ जाएगी 3.76 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो देखिएगा फोटोन के पास में एनर्जी कितनी है 3.776 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, और इस मेटल सरफेस को कितनी एनर्जी चाहिए, मिनिमम एनर्जी, ताकि फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट हो 4.2। तो यहाँ पर क्या इसको देखते हुए इस मेटल का फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट हो पाएगा? नहीं हो पाएगा। So we can say as incident energy is less than work function, therefore we can say our photoelectric emission will not take place, right. तो फोटो इलेक्ट्रिक एमिशन के लिए हम लोग कह सकते हैं कि ये होगा ही नहीं, राइट।
आगे बढ़ते हैं हम लोग, अगला क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है ना। और next question is the work function of a caesium is 2.14 electron volt, calculate, ठीक है ना। तो हमें बोला गया है कि सीसियम एक मेटल है जिसका वर्क फंक्शन 2.14 इलेक्ट्रॉन वोल्ट है और हमें सबसे पहले यहाँ पर threshold frequency for caesium calculate करना है। Secondly we have to calculate the wavelength of the incident light if the photo current is brought to zero by a stopping potential of 0.60 volt, right. तो हमें यहाँ पर इंसिडेंट लाइट की वेवलेंथ कैलकुलेट करनी है। बोला जा रहा है कि अगर फोटो इलेक्ट्रिक करंट जीरो हो जाए जब स्टॉपिंग पोटेंशियल 0.60 वोल्ट हो तो, और प्लैंक्स कांस्टेंट की वैल्यू हमें बताई गई है that is equal to 6.63 into ten to the power minus thirty four joules. तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी कैलकुलेट करेंगे। तो हमें पता है कि वर्क फंक्शन, ठीक है ना, phi naught is given by H into nu naught, where nu naught is threshold frequency. Therefore we can say our threshold frequency nu naught is equals to phi naught upon में h. वैल्यूज पुट करते हैं हम लोग। फाई नॉट यानी कि वर्क फंक्शन ये हमें दिया गया है 2.14, राइट, और इलेक्ट्रॉन वोल्ट में दिया है तो ये हो जाएगा मल्टीप्लाइड बाय 1.6 into ten to the power minus nineteen upon में प्लैंक्स कांस्टेंट, राइट। तो प्लैंक्स कांस्टेंट ये होता है हमारे पास में 6.63 into ten to the power minus thirty four. तो यहाँ पर ये जो वैल्यू है ये कांस्टेंट वैल्यू है और इसकी वैल्यू होती है 2.14 into 2.4 into ten to the power fourteen, right. तो ये हमारे पास में इसका आंसर आ जाएगा 5.16 into ten to the power fourteen hertz, right. अगले पार्ट में हमको, ठीक है ना, wavelength of incident light calculate करनी है। तो as per your Einstein's equation ये हमें पता है energy of incident photon is equal to work function phi naught plus maximum kinetic energy of photo electron. So energy of incident photon is given by H C upon में lambda is equal to phi naught plus E V naught, where V naught is stopping potential. तो यहाँ से हम लोग वेवलेंथ लैम्डा की वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हैं। So it will be H C upon में phi naught plus E V naught, right. H की वैल्यू पुट करते हैं, that is equal to 6.63 into ten to the power minus thirty four into C यानी कि speed of light, that is equal to 3 into ten to the power eight.
अपॉन में फाई नोट वर्क फंक्शन ये है हमारा 2.14 प्लस, ठीक है ना, ई वी नोट। तो हमारा स्टॉपिंग पोटेंशियल हमें 0.603 दिया हुआ है, 0.60 दिया हुआ है। और यहाँ पर, ठीक है ना, ये आपका इलेक्ट्रॉन वोल्ट में, राइट, तो ये हो जाएगा सिंपली आपका multiplied by 1.6 into ten to the power minus ninety. और हमें पता है कि ये जो वैल्यू है ये होती है हमारे पास में 1242, ठीक है, आपका इसकी वैल्यू जो है वो नैनोमीटर में मिल जाएगी अपॉन में, राइट, 2.14 प्लस 0.6 यानी कि 2.74 74 nanometre. So it will be 453 nanometre, right. आगे बढ़ते हैं, अगला टॉपिक देखते हैं, that is Planck's quantum theory, right. Planck's quantum theory ये कहती है कि जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है इसमें एनर्जी जो है वो continuously distributed over the wavefront नहीं होती है, ठीक है। इनफैक्ट ये आपका कुछ डिस्क्रीट पैकेट्स या फिर बंडल्स ऑफ एनर्जी के फॉर्म में ट्रेवल करती है, और ये जो डिस्क्रीट जो आपकी पैकेट्स या फिर बंडल्स ऑफ एनर्जी है इनको क्वांटा कहा जाता है। क्या कहा जाता है? क्वांटा कहा जाता है। So this is your Planck's quantum theory, right. और एक क्वांटम ऑफ लाइट रेडिएशन, ठीक है, इसको हम लोग एक फोटोन कहते हैं, right. So our Planck's quantum theory says that the energy of an electromagnetic wave is not continuously distributed over the wavefront. Instead, it travels in the form of discrete packets or bundles of energy called quanta, right? And we know one quantum of light radiation is called a photon, right? और फोटोन में जो एनर्जी होती है it is equals to h nu, nu is c upon lambda, right? So we can say energy of a photon is E is equals to h nu is equals to hc upon में lambda. अब बात करते हैं फोटोन का जो मोमेंटम होता है, right? So we can say momentum of photon is given by momentum P is equals to energy E upon में speed, so it will be h upon में lambda, right? आगे बात करते हैं हम लोग इनर्शियल मास ऑफ फोटोन की, right? That is inertial mass of photon. तो inertial mass of photon it is given by energy of the photon upon में c square और it will be simply h upon में c lambda. फिर बात करते हैं, राइट, जो हमारा सोर्स है जो लगातार आपका फोटोन्स एमिट कर रहा है उसकी पावर क्या होगी। So the power of source, right, it is given by P is equals to N into E, where N is number of photons emitted per unit time, it is N upon में T, right, is equals to it is N H nu, E को हमने एक्सपांड कर लिया H nu से, is equals to N H C upon में लैम्डा। अब बात करते हैं ये जो हमारे फोटोन्स कोई पर्टिकुलर सरफेस पे इंसिडेंट है तो इन फोटोन्स की इंटेंसिटी क्या है, and we know intensity is given by energy upon में cross section area into time taken, right. E upon में टी यानी कि ये आपका पावर होता है, so it is power upon में area, and we know power is simply N H nu, so it is N H nu upon में ए, और we can say it to be N H C upon में ए लैम्डा, राइट। बात करते हैं अगर हमारे पास में जो सरफेस है वो परफेक्टली रिफ्लेक्टिंग हुआ तो होगा क्या, जो आपका इंसिडेंट फोटोन है, राइट, ये आपका यहाँ से वापस रिफ्लेक्ट होके जितना इसके पास में लीनियर मोमेंटम था एच अपॉन में लैम्डा, उतना ही मोमेंटम वापस रिफ्लेक्ट होके हो जाएगा। तो हम लोग इसके लिए कह सकते हैं इसका जो चेंज इन मोमेंटम होगा, right, so we can say change in momentum of photon will be of photon will be, अगर यहाँ पर हमारे पास में n number of photons incident हुए तो चेंज इन मोमेंटम क्या हो जाएगा, two minus two into capital N into H upon में लैम्डा, राइट। आगे देखते हैं फोर्स ऑन द सरफेस, ये जो फोटॉन्स है कोई पर्टिकुलर सोर्स आपका जिस सोर्स के ऊपर में है, राइट, यहाँ पर परफेक्टली रिफ्लेक्टिंग सरफेस है, तो उसके ऊपर में ये फोर्स लगाएँगे एंड जितना ये फोर्स लगाएँगे that is force on the surface is given by, force हमें पता है it is given by rate of change of momentum, that is delta P upon में delta T. So it will be simply two N H upon में लैम्डा, और we can say it to be two into power upon में स्पीड ऑफ लाइट। फिर अगर ये फोर्स एक्सर्ट कर रहे हैं तो उसके ऊपर में प्रेशर भी एक्सर्ट करेंगे, और प्रेशर क्या होता है, force per unit area, right. So we can say pressure on the surface is equals to force upon में area is equals to two into power upon में एसी, और it is simply two into intensity upon में सी। और यही अगर हमारे पास में जो फोटोन है वो रिफ्लेक्टिंग सरफेस के साथ अगर कुछ एंगल बनाता है, राइट, तो यहाँ पर हम लोग मोमेंटम का कंपोनेंट लेंगे जो इस मोशन के अलोंग है या फिर इस रिफ्लेक्टिंग सरफेस के जो परपेंडिकुलर, right. So we can say our force will become two into power into cos theta upon में सी, और it will be simply two N H cos theta upon में लैम्डा। और ये जो इस सरफेस के ऊपर में प्रेशर एक्सर्ट करेगा, राइट, ये जो एक्सर्ट करेंगे pressure, it will be given by pressure is equals to force upon में एरिया, और it will be simply two into power into cos theta upon में ए सी, और it will be two into intensity into cos theta upon में सी, राइट।
आगे देखते हैं, अगर हमारे पास में जो इंसिडेंट सरफेस है वो परफेक्टली एब्जॉर्बिंग सरफेस होता है तो, तो इसके लिए हमारा जो ये फोटॉन्स इसके ऊपर फोर्स लगाएगा, it will be given by power upon में सी, और ये जो सरफेस के ऊपर में प्रेशर एक्सर्ट करेगा it will be given by force upon में area is equals to power upon में AC is equals to intensity upon में स्पीड ऑफ लाइट, राइट। तो इसी से रिलेटेड क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। क्वेश्चन ये हमें दिया गया है कि a 100 watt sodium lamp radiates energy uniformly in all direction. हमारे पास में एक 100 वॉट की सोडियम लैंप है जो एनर्जी हर डायरेक्शन में रेडिएट कर रहा है। The lamp is located at the centre of a large sphere that absorbs all the sodium light which is incident on it. तो ये जो हमारा लैंप है एक लार्ज बड़े स्पीयर के सेंटर पे है और ये जो स्पीयर है वो जितनी भी यहाँ पर लाइट ये 100 वॉट का बल्ब फेंक रहा है उसको पूरी तरह से एब्जॉर्ब कर रहा है। फिर बोला गया कि the wavelength of the sodium light is 589 nanometre. इस सोडियम लैंप, लैंप की जो आपकी जो लाइट एमिट हो रही है इसकी वेवलेंथ हमें कितनी बताई गई है, 589 नैनोमीटर। तो बोला गया है कि what is the energy per photon associated with the sodium light. तो एनर्जी पर फोटोन कितनी होगी ये हमसे पूछा जा रहा है। And at what rate are the photons delivered to the sphere, और किस रेट से फोटॉन्स जो है वो स्पीयर के ऊपर में डिलीवर किए जा रहे हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कि एनर्जी की, और हमें पता है एक फोटोन में एनर्जी कितनी होती है, एच सी अपॉन में लैम्डा, और we can say it to be 1242 upon में वेवलेंथ इन नैनोमीटर, ये हमें कितनी दी गई है 589। So it is divided by 589 और इसकी यूनिट रहेगी इलेक्ट्रॉन वोल्ट में, तो ये सिंपली हमें मिल जाएगा 2.1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। और फिर सेकेंडली हमें पूछा गया है कि, कि किस रेट से फोटॉन्स स्पीयर के ऊपर में स्ट्राइक होंगे। तो हमें पता है power is equal to N into E, right. Therefore we can say small n is equal to power upon में energy E. So it is power हमारा 100 वॉट है और एनर्जी कितनी है 2.1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, और जूल में कितनी हो जाएगी 2.1 into 1.6 into ten to the power minus nineteen, और it will be simply 2.96 into ten to the power 20.
photons per second आ जाएगा ये, राइट। इतना समझ में आया? आगे बढ़ सकते हैं। आगे बात करते हैं हम लोग फोटो सेल्स की, राइट। फोटो सेल्स का यहाँ पर देखो डायग्राम है, डायग्राम आपको दिया गया है और इसका फोटो सेल का बेसिक यूटिलाइजेशन क्या है। So it is use to convert light energy into electrical energy. और इसका जो वर्किंग प्रिंसिपल होता है ये फोटो इलेक्ट्रिक एमिशन के ऊपर होता है। जैसे यहाँ पर अगर कोई लाइट पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी की इंसिडेंट है इस मेटेलिक सरफेस के ऊपर में, तो यहाँ से फोटो इलेक्ट्रॉन्स एमिट होंगे और फोटो इलेक्ट्रॉन्स एमिट होके यहाँ पर इस सर्किट में करंट फ्लो कराएँगे, यानी कि बेसिकली ये लाइट एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी के फॉर्म में कन्वर्ट कर रहा है, right. So for photo cells we can say it is a device which converts light energy into electrical energy, and for this we can say it works on the principle of photoelectric emission, right? समझ में आई? आगे बढ़ सकते हैं, आगे बढ़ते हैं, आगे बात करते हैं हम लोग कॉम्पटन इफेक्ट की, राइट। कॉम्पटन इफेक्ट में क्या होता है कि हमारे पास में जो इंसिडेंट फोटोन है जिसमें कुछ एनर्जी है, राइट, जब वो एक इलेक्ट्रॉन को स्ट्राइक कराएगा तो इलेक्ट्रॉन क्या करता है, इसकी कुछ एनर्जी को यूज कर लेता है आपका to gain the kinetic energy, और बाकी एनर्जी, फिर बाकी एनर्जी को as a form of photon ये वापस इजेक्ट कर देता है, right. So this is your Compton effect, यानी कि यहाँ पर फोटोन जो है वो पूरी तरह से एब्जॉर्ब नहीं होता है। एक आपके पास में जो इंसिडेंट फोटोन होता है, राइट, वो जब इलेक्ट्रॉन के ऊपर में स्ट्राइक करता है तो वहाँ से फिर आपका स्कैटर्ड फोटोन निकलता है अलग फ्रीक्वेंसी का और अलग वेवलेंथ का, right. So this is your, this phenomena is your Compton effect. So we can say it is scattering of a photon by an electron is called Compton effect, right. और ये जो आपका स्कैटर्ड फोटोन है इसमें जो एनर्जी रहेगी वो डेफिनेटली इंसिडेंट फोटोन से कम रहेगी, यानी कि इसकी जो वेवलेंथ है वो ज्यादा रहेगी compare to the wavelength of incident photon, right. और यहाँ पर जो इंसिडेंट फोटोन से जो एनर्जी लूज हुई है, राइट, वो इलेक्ट्रॉन के द्वारा काइनेटिक एनर्जी के फॉर्म में ले ली जाएगी। So we can say the scattered photon will have less energy, right, यानी कि इसकी वेवलेंथ ज्यादा रहेगी, that is more wavelength, right, ज्यादा होगी किससे, then that of incident photon. तो हमारे पास में जो इंसिडेंट फोटोन है उससे यहाँ पर इसकी ज्यादा वेवलेंथ रहेगी। So we can say the scattered photon will have less energy, that is more wavelength than that of incident photon, जिसकी वेवलेंथ कम रहेगी, that is of less wavelength. And we can say the energy lost by the photon is taken by electron as kinetic energy, right? तो यहाँ पर ये जो फोटोन है इसकी वेवलेंथ में चेंज आ रहा है, ठीक है ना, कॉम्पटन इफेक्ट की वजह से। तो इस वेवलेंथ के चेंज आना इसको कॉम्पटन शिफ्ट कहा जाता है। क्या कहा जाता है? कॉम्पटन शिफ्ट कहा जाता है। सो वी कैन से अगला पॉइंट इसका, the change in wavelength due to Compton effect is called Compton shift.
And this Compton shift is given by final wavelength minus initial wavelength is equals to h upon में m naught c into 1 minus cos theta is equals to lambda c into 1 minus cos theta, जिसमें यहाँ पर ये हमारा h अपॉन में m naught c जो कि बेसिकली हम लोग yc से बता बता रहे हैं, ये हमारा कॉम्पटन वेवलेंथ कहलाती है, जिसकी वैल्यू होती है 2.426 into ten to the power minus twelve metre, right. So we can say where h upon में m naught c is equals to lambda c is equals to Compton wavelength, जिसकी वैल्यू होती है 2.426 into ten to the power minus twelve metre. And यहाँ पर ये जो आपका m naught है, this is your rest mass of electron, this is your rest of electron, right. चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला टॉपिक है आपका मैटर वेव्स और डी ब्रोगली वेव्स, राइट। तो मैटर वेव्स या फिर डी ब्रोगली वेव्स ये क्या है? These are the waves which are associated with moving particles. तो इनको हम लोग मैटर वेव्स या फिर डी ब्रोगली वेव्स भी कहते हैं। तो डी ब्रोगली ने कहा कि कोई भी ऑब्जेक्ट, ठीक है ना, कोई भी मैटर जो अगर मोशन में है वो एक वेव कैरेक्टरिस्टिक भी शो करता है, और ये जो वेव कर, कैरी करता है या फिर इसमें जो वेव्स बनती है ये हमारी क्या कहलाती है, मैटर वेव्स या फिर डी ब्रोगली वेव्स कहलाती है। So for this we can say the wave associated with moving particle is called matter waves or de Broglie wave, right? और डी ब्रोगली वेव इसकी जो वेवलेंथ होती है it is given by wavelength lambda is equals to h upon में mv, where h is Planck's constant and mv is basically momentum, so it is h upon में p होगी।
अब बात करते हैं de Broglie wavelength of an accelerating electron, proton, deuteron and alpha particle. इसमें पर्टिकुलरली हमारा इलेक्ट्रॉन इंपॉर्टेंट है, राइट। तो अगर हम लोग एक इलेक्ट्रॉन को we potential से एक्सेलरेट कराते हैं, इसमें जो हमारी डी ब्रोगली वेवलेंथ या फिर मैटर वेव की जो वेवलेंथ होगी, it will be given by for electron, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, it will be lambda L is equal to 12.27 upon में अंडर रूट ऑफ we, we यहाँ पर पोटेंशियल है और यूनिट रहेगी इसकी एंगस्ट्रॉम। वहीं अगर ये हमारा प्रोटॉन हुआ तो उसके लिए वेवलेंथ रहेगी हमारी 0.286 अपॉन में अंडर रूट we, right. और यही अगर ड्यूटेरॉन रहा, right, so for deuteron we can say it will be lambda is equal to 0.202 upon में अंडर रूट ऑफ वी एंगस्ट्रॉम। और वहीं ये पार्टिकल अगर अल्फा पार्टिकल रहा, राइट, तो इसके लिए वेवलेंथ हो जाएगी हमारी 0.101 अपॉन में under root of V angstrom, right. आगे बात करते हैं हम लोग de Broglie wavelength for thermal neutrons, right. तो थर्मल न्यूट्रॉन्स के लिए जो डी ब्रोगली वेवलेंथ होती है, it is given by 25.17 upon में एब्सोल्यूट टेम्परेचर टी, यूनिट रहेगी एंगस्ट्रॉम, एंगस्ट्रॉम यानी कि 10 की पावर माइनस टेन मीटर। चलिए आगे देखते हैं, इससे रिलेटेड क्वेश्चन है। क्वेश्चन देखिए, ये हमें दिया गया है कि a particle of mass 1 milligram has the same wavelength as an electron moving with a velocity of 3 into 10 to the power 6 meter per second. So what is the velocity of the particle? तो बोला गया है कि एक पार्टिकल है, ठीक है, जिसका मास हमें 1 मिलीग्राम दिया गया है, राइट। इसकी जो वेवलेंथ है वो एक इलेक्ट्रॉन जो कि 3 into ten to the power six metre per second की स्पीड से मूव कर रहा है उसके बराबर है। तो यहाँ पर पार्टिकल की वेलोसिटी क्या है ये हमसे पूछा जा रहा है। तो देखिएगा हमें ये दिया गया है कि wavelength of particle is equal to wavelength of electron.
तो यहाँ पर वेवलेंथ कौन सी, मैटर वेव्स की वेवलेंथ जो कि होती है हमारे पास में एच अपॉन में एम वी, और पार्टिकल की बात कर रहे हैं तो एच अपॉन में M P into V P बोल सकते हैं, is equals to H upon में mass of electron into velocity of electron. तो यहाँ से हम लोग ये एच और ये एच को कैंसिल आउट करते हैं, तो जिससे हमको अब यहाँ पर वीपी की वैल्यू मिल जाएगी। तो वीपी यानी कि वेलोसिटी ऑफ द पार्टिकल, ये क्या आ जाएगा हमारे पास में, mass of electron into velocity of electron upon में mass of particle. So it will be mass of electron, ये होता है हमारा 9.1 इंटू टेन की power minus thirty one into velocity of electron, ये हमें कितना दिया हुआ है three into ten to the power six, so it is three into ten to the power six upon में मास ऑफ पार्टिकल, ये हमारा हमको कितना दिया है 1 मिलीग्राम, तो 1 मिलीग्राम यानी कि 1 इंटू टेन की पावर माइनस सिक्स किलोग्राम। तो इसको सॉल्व करने पे इसकी वैल्यू आएगी हमारे पास में 2.7 इंटू टेन की power minus eighteen metres per second, right. तो चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन, राइट, ये हमें दिया गया है कि the kinetic energy of an electron is 5 electron volt, right. एक इलेक्ट्रॉन है जिसकी काइनेटिक एनर्जी हमें बता रखी है 5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट है। So calculate the de Broglie wavelength associated with it. तो इसमें डी ब्रोगली वेवलेंथ या फिर मैटर वेव्स की वेवलेंथ क्या होगी ये हमसे पूछा जा रहा है। और बोला गया है कि एच यानी कि प्लैंक्स कांस्टेंट की वैल्यू आपको 6.6 into ten to the power minus thirty four लेनी है जूल्स सेकेंड, और इलेक्ट्रॉन का मास 9.1 into ten to the power minus thirty one K G लेना है। तो वैसे बेसिकली इन सब चीज़ों की हमें जरूरत पड़ेगी नहीं, क्योंकि हमें पता है कि wavelength of electron is given by 12.27 upon में अंडर रूट ऑफ पोटेंशियल। तो ये आ जाएगा हमारे पास में 12.27। तो इलेक्ट्रॉन में एनर्जी कितनी है, 5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, यानी कि इसको 5 वोल्ट से एक्सेलरेट कराया गया। सो इट इज अपॉन में 5, it is equal to 5.469 angstrom, right. तो ये आपका आंसर आ जाएगा। आगे बात करते हैं डेविसन एंड जर्मर एक्सपेरिमेंट। तो डेविसन एंड जर्मर एक्सपेरिमेंट के थ्रू हम लोग मैटर वेव्स को डिटेक्ट करते हैं और इसका एक्सपेरिमेंटल सेटअप कुछ इस प्रकार से है। तो यहाँ से इलेक्ट्रॉन बीम, इलेक्ट्रॉन गन के थ्रू हम लोग इलेक्ट्रॉन को यहाँ पर इजेक्ट कराते हैं और निकल टारगेट के ऊपर स्ट्राइक कराते हैं और एक पर्टिकुलर एंगल पे, राइट, एक पर्टिकुलर एंगल पे यानी कि 50 डिग्री पे इस दौरान पे स्कैटरिंग मैक्सिमम होगी इस पर्टिकुलर एंगल पे। और जब यहाँ पर पोटेंशियल डिफरेंस हमारा 54 वोल्ट होगा तो इस दौरान पे स्कैटरिंग मैक्सिमम देखने को मिलती है। तो देखिएगा यहाँ पर आप ग्राफ में देख सकते हो, right, that is the intensity of incident beam I और आपका मैक्सिमम पोटेंशियल 54 वोल्ट के केस में, राइट। तो इसका डायफ्रैक्शन पैटर्न कुछ इस प्रकार से देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर हम लोग बोल सकते हैं कि intensity of scattered beam of electron was found to be maximum when angle of scattering is 50 degree and accelerating potential is 54 volt. तो यहाँ पर अगर हम लोग Bragg's equation of diffraction use करें, राइट, तो इससे हम लोग इसकी वेवलेंथ निकाल सकते हैं। So we can say according to Bragg's equation for diffraction, that is 2d sin theta is equals to n lambda, और इसको सॉल्व करने पर हमारे पास में लैम्डा की वैल्यू आएगी, that is wavelength आएगी 1.65 एंगस्ट्रॉम। और वहीं अगर हम लोग डी ब्रोगली हाइपोथेसिस का इस्तेमाल करें, right, so we can say according to de Broglie hypothesis we know wavelength lambda will be given by 12.27 upon में अंडर रूट ऑफ v, तो इट विल बी 12.27 और हमें पता है 54 पोटेंशियल पे, ठीक है, और 50 डिग्री एंगल पे स्कैटरिंग मैक्सिमम होती है। तो इसको सॉल्व करने पे इसकी वैल्यू आएगी हमारे पास में 1.67 एंगस्ट्रॉम। तो यानी कि इसकी जो वैल्यू है वो एक्सपेरिमेंटल वैल्यू के एकदम करीब आ रही है। तो इसी से हम लोग कह सकते हैं कि ये हमें डी ब्रोगली वेव्स का एग्जिस्टेंस बताती है, right. So we can say this is in close agreement with experimentally obtained value, and from this we can say this proves the existence of de Broglie waves for slow moving electrons, right. आगे बात करते हैं हम लोग इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप की, राइट। इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप बेसिकली इसका हम लोग यूज करते हैं क्योंकि इसका मैग्नीफाइंग पावर काफी ज्यादा होता है, right. In fact it is in the range of 10 to the power 5, right. So for electron microscope we can say an electron microscope can have very high magnification, approximately 10 to the power 5. और इसमें जो मैग्नीफाइंग पावर होती है, राइट, वो वेवलेंथ ऑफ रेडिएशन से इनवर्सली रिलेटेड होती है, right. So we can say magnifying power या फिर इसकी रिजॉल्विंग पावर भी आप कह सकते हो। The magnifying power is inversely related to the wavelength of radiation used, right? तो चलिए आगे बढ़ते हैं और इस चैप्टर का आखिरी क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। क्वेश्चन हमें दिया गया है कि an electron microscope uses electrons accelerated by a voltage of 50 kilo volt, right. तो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप में जो इलेक्ट्रॉन्स है, राइट, वो 50 किलो वोल्ट के वोल्टेज से एक्सेलरेट हुए हुए। So determine the de Broglie wavelength associated with the electrons. तो इन इलेक्ट्रॉन्स के साथ में जो डी ब्रोगली वेवलेंथ है वो कितनी होगी, सबसे पहले हमें ये कैलकुलेट करना है। फिर बोला गया है कि if other factors such as numerical aperture etcetera are taken to be रफली the same, how does the resolving power of an electron microscope compare with that of an optical microscope which uses yellow light. तो बोला जा रहा है कि अगर हम लोग सारे फैक्टर्स को कांस्टेंट रखें तो इस इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप का जो रिजॉल्विंग पावर है वो एक ऑप्टिकल माइक्रोस्कोप के कंपैरिजन में कितना टाइम्स होगा, राइट, ये हमसे पूछा जा रहा है। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर डी ब्रोगली वेवलेंथ कैलकुलेट करेंगे जो कि होता है 12.27 अपॉन में पोटेंशियल, पोटेंशियल कितना है हमारा 50 किलो वोल्ट, तो ये आ जाएगा अंडर रूट में 50 इंटू टेन की पावर 3 आ जाएगा।
राइट, टेन की पावर थ्री आ जाएगा और ये हो जाएगा हमारा फाइव पॉइंट फाइव इंटू टेन की पावर माइनस ट्वेल्व मीटर, राइट। तो इससे ये हमको मैटर वेव्स या फिर डी ब्रोगली वेव्स मिल गई। फिर यहाँ पर हम लोग कंपैरिजन देखेंगे रिजॉल्विंग पावर का। तो रिजॉल्विंग पावर ऑप्टिकल माइक्रोस्कोप के लिए, तो उसके लिए हम लोग हमारा मीन कलर लेके चलते हैं जिसकी वेवलेंथ हम लोग देखेंगे। तो मीन कलर यानी कि येलो लाइट और इसकी वेवलेंथ हमें पता है it is equal to five point nine into ten की power minus seven. And for an electron microscope we know resolving power is inversely proportional with the wavelength. Therefore we can say resolving power of electron microscope upon में resolving power of optical microscope will be, right, inversely proportional है। तो ये क्या हो जाएगा आपका लैम्डा येलो, ठीक है ना, येलो लाइट की वेवलेंथ अपॉन में ये डी ब्रोगली वेवलेंथ। तो इसकी वैल्यू आ जाएगी हमारे पास में फाइव पॉइंट नाइन इंटू टेन की पावर माइनस सेवन अपॉन में ये वैल्यू हमारे पास में ये फाइव पॉइंट फाइव इंटू टेन की पावर माइनस ट्वेल्व, यानी कि ये अप्रोक्सीमेटली हमारा टेन की पावर फाइव हो जाएगा। और यही हमने स्टडी किया था, राइट। तो इसी के साथ में इस चैप्टर को हम लोग कंक्लूड करते हैं। I hope जितना हमने इस चैप्टर में पढ़ा है that is dual nature of matter and radiation, वो सारा आपको अच्छे से समझ में आया होगा। सारे कंसेप्ट हमने कवर कर लिए, सारे फॉर्मूलेज हमने देख लिए और कंसेप्ट और फॉर्मूले से रिलेटेड न्यूमेरिकल्स भी या फिर क्वेश्चंस भी हमने किए हैं। तो इसी के साथ इस चैप्टर को सम अप करते हैं and thank you for thank you, that's it for the day.